Asalam o alekum. आज हमने बनाया है White Mutton Stew और इसको बना लिया है बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से। बहुत कम चीज़ों के साथ हमने इसको बनाया है, फिर भी ये बहुत टेस्टी बना है। इसको आप खा सकते हैं तंदूरी रोटी या चपाती के साथ में, बहुत ही मज़े का लगता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें कि हमने इसको किस तरीके से बनाया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको like करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ share करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। हमने लिया है 500 ग्राम mutton, अच्छे से वॉश करके हमने इसका पानी निकाल दिया है। हमने लिए हैं 400 ग्राम प्याज और देखें इस तरीके से हमने इसको काट लिया है। 500 ग्राम mutton लेंगे तो stew में हम डालेंगे 400 ग्राम प्याज। साथ में लिया है कुछ गरम मसाला जिसमें है काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, जीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री और सफ़ेद जीरा। प्रेशर कुकर में मैंने वन थर्ड कप ऑयल को गर्म कर लिया है। इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता और साबुत गरम मसाला। इसको हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे ताकि इनका जो फ्लेवर है वो ऑयल में अच्छे से आ जाए। गरम मसाले फ्राई होने के बाद में हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को हम सिर्फ दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे, सिर्फ सॉफ्ट होने तक इसको फ्राई करना है। WhiteStew बना रहे हैं तो इसलिए हम प्याज को गोल्डन फ्राई नहीं करेंगे। तो देखिए प्याज को हमने थोड़ा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें mutton को ऐड कर देंगे। दो से तीन मिनट इस तरीके से हम प्याज के साथ इसको भून लेंगे ताकि mutton का जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाए। तो देखिए मीडियम फ्लेम पर हमने दो से तीन मिनट mutton को प्याज के साथ भून लिया है। कितना इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच बारीक कटा लहसुन, एक चम्मच डाल देंगे बारीक कटी अदरक, टेस्ट के मुताबिक इसमें नमक डाल देंगे और एक चम्मच भर के इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। दो से तीन मिनट लहसुन अदरक के साथ हम इसको भून लेंगे। दो से तीन मिनट भूनने के बाद में हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी, मिला देंगे इसको और प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर हम फुल फ्लेम पर एक सीटी लगाएंगे। फिर गैस की आंच को हम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसको करीब दस से बारह मिनट पकने देंगे ताकि हमारा जो गोश्त है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके थे, गैस को हमने बंद कर दिया था और जो mutton है वो भी थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप दही और एक टीस्पून हम इसमें डाल देंगे सफ़ेद मिर्ची का पाउडर। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हमने इसमें डाल दिया है दो चम्मच नारियल का बुरादा और दही के साथ हम इसको अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए कितने कम सामान के साथ हमने इसको बनाया है, बहुत टेस्टी हमारा White Mutton Stew बना था। तो अच्छे से देखिए हमने दही के साथ गोश्त को भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरे मिर्च, जिसको हमने बीच में चीरा लगा के डाल दिया है। एक से दो मिनट और भून लेंगे। तो ये देखिए एक से दो मिनट हमने इसको भून लिया है। तेल भी अच्छे से सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा पानी। इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक होती है तो पानी थोड़ा कम डालें। मैंने वन थर्ड कप पानी डाला है, मिला देंगे और इसमें थोड़ा बॉईल आने देंगे। साथ में हमने डाल दिया है हरा धनिया, मिला देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हम उठा लेंगे। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए कितने कम चीज़ों के साथ में हमने बड़ा लजीज जायकेदार सा mutton stew बना लिया है। तो एक बार आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक भी हमें ज़रूर दें। तो हमारी वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।